अपना स्कूल अपना बच्चा अपना टीचर मैं मुश्ताक अबासी टीचर गर्ल्स मिडल स्कूल चितर कोट करना जून च्छाम कोट से डेट आज 29.220 जो हमारी कलास है थर्ड इसका सुब्जेक टीवी एस है और टोपिक जो है एक हाउस लाइक दिस इस टोपिक को आप अपनी बुक के पेज नमबर 84 तू 90 पर देखेंगे इसको आज हमने इसके मेन पॉइंट्स निकाले हैं उसको हम पढ़ेंगे बच्चे जानने की कोशिश कर रहे हैं किस तरह मुख्तिलफ किसम के गार मुख्तिलफ जगों पे होते हैं नसीम एक बच्चा है बुहुपिन है चमेली है मिटाली है अनूज है और कंशी राम ये एक ग्रूप है बच्चों का ये मुख्तिलफ हिंदुस्तान की मुख्तिलफ रियास्तों से आये हैं आफ इंडिया इन एक केम्प हैल्ड इन सिरी नगर सिरी नगर में इन्होंने एक केम्प लगाया है ये खुद को इंटरूस कर रहे हैं और अपने जो गार है इनकी स्टेट्स में जहां जहां पे गार इनकी होते हैं उनको इंटरूस्ट दे रहे हैं उनका दिसकेशन वेंट लाइक इस इमांग सुटूड़न्स अफ दिफरेंट स्टेट्स मुटिलफ जो रियास्तों से बच्चे आये हैं वो इस तरह इस डिसकेशन कर रहे हैं बच्चा है असाम से इसाम एक स्टेट है जिसका नाम है ब्यूपन हो रिप्रेजेंट्स इस स्टूड़न्स फ्राम मौलन असाम एक जगह है मौलन एक जगह है असाम से थाट एट दियर हाउसे और मेड अफ बंबू पिलर यह कह रहा है कि वहां जो हमारा एरिया है वहां पर बंबू पिलर पे जो मकान हैं बनाए जाते हैं इट रेंस हैवली इन देर प्लेस क्योंकि बारिष ज्यादा पढ़ती है हिंस दियर हाउसे और मेड अल्मोस्ट टेन टू ट्वेल फीट अबो दा ग्राउंड ले ओए यह जो आप नीचे पिक्चर दे रहे हैं उसको मैं आपको जूम करके दिखा रहा हूँ कह रहा है कि यह 10 या 12 फोट जमीन से उपर बंबू पिलर बेबांस के खंबों पर यह मकान हमारे बनाए जाते हैं क्योंकि वहां पर बारिष ज्यादा पढ़ती है हाउस मेड विद बंबू पिलर इसी ग्रोप में एक और बच्चा है मचल पर देश से जिसका नाम लड़की है यह चमेली फ्रॉम मनाली से है यह कहती है sad that in their place it rains heavily and snow as well वहां पर बारिष तो ज्यादा पढ़ती ही है और साथ साथ बरफ पी ज्यादा होती है क्यों यह it is a hilly area their houses are made of stone and wood यह कह रही है कि हमारा जो houses वहां पे हैं वो पत्थरों और लक्र से बनाए जाते हैं यहां पर जूम करके मैं आपको दिखा रहा हूँ यह नीचे house देख प and Anuj have come from Delhi they showed high buildings of Delhi यह कह रहे है कि हमारे जो Delhi है state इसमें बड़ी-बड़ी multi-story building tall houses ने कहते हैं बनाए जाते हैं people live in such tall houses यह इस किसम के flat type houses होते हैं tall houses इनहीं के साथ एक और बच्चा है राजस्थान से यह कह रहा है बारश बहुत कम होती है राजस्थान में it is very hot too यह बहुत गरम जगा है they live in mud houses यह कह रहा है वहाँ पे लोग जो है मिटी के बनाए हुए गरों में रहते हैं with roofs of tharni bushes जो जाडियां वगरा या गास की जिनकी च्छतें वगरा होती है मैं आपको zoom करके दखा रह है मटी का और ऊपर से इसकी गास की च्छत है यहाँ पे सी के साइड एक और यह गर बना है इसकी example है यह mud houses ही made with tharni bushes roof जिनकी च्छत गास की होती है in the same way in the same way all the groups spoke about their houses students came to know that the type of houses depends on the climate condition of area of the area यह कह रहे हैं जिस area में मौसमी हलाद जैसे होते हैं वैसे ही गर्ब वहाँ पे बनाय जाते हैं hence diverse of houses exist in different area of our country और मुक्तिलफ गर्ब हमारी जो country है इसमें मुक्तिलफ एरिया हैं जिनमें मुक्तिलफ किसम के गर्ब बनाय जाते हैं the material user for making the houses also varies from place to place और जो material होता है इन गरों म मुक्तिलफ इसमाल होता है तो यह chapter जो है इनके types of houses भी इस chapter को आप नाम दे सकते हैं यहां पे आपने chapters इस chapter में mud houses देखे टाल houses देखे फिर उसके बाद stone and wood houses वाले गर कैसे होते हैं और bamboo pillars पे किस तरह गर बनाय जाते हैं यह जो आपका chapter है इसको आप अच्छे से note करेंगे और पढ़ेंगे इसका जो बकिया है इसा है textual question का वह हम next class में इसके करेंगे बाकिवा असलाम, good luck, have a nice day झाल